करक राशी करक राशी वालों के जीवन में साल दो हजार चौबिस में बड़े परिवर्तन होने की संभावना दिखाई दे रही है जीवन में बहुत कुछ बदलेगा, बहुत कुछ परिवर्तन इस साल में होंगे सबसे पहले जिस बात का आपको ध्यान रखना है कि ये साल स्वास्थ के लिए बहुत अच्छा नहीं दिख रहा है हड्डियों की, नसों की और आखों की समस्या से इस साल में आपको परिशानी हो सकती है धन की अगर बात करें, तो धन की स्थिती में थोड़ा सा उतार चड़ाओ भी इस साल दिखाई दे रहा है धन देखिए आएगा आपके पास, हम ये नहीं कहेंगे कि आपको पैसे नहीं मिलेंगे धन की प्राप्ती होगी, लेकिन अचानक से इस साल में कई बार खर्चे आते रहेंगे आकस्मिक खर्चे आपको परिशान करेंगे इस साल के आरंब से ही आपके करियर में सुधार का योग बनता है यानि साल 2024 आरंब होगा, करियर आपका बेहतर होना शुरू हो जाएगा और आप देखेंगे कि 2024 के खतम होते होते तक आपको अपना मनचाहा करियर मिल जाएगा साल के आरंब में, रिष्टों में समस्या हो सकती है पारिवारिक जीवन में थोड़ी दिक्कतें आ सकती है राहत की खबर यह है कि अगर आप अविवाहित हैं तो इस साल आपका मनचाहा विवाह होने की संभावना जरूर बनती है तो करकराशी वालों के जीवन में दो बड़े परिवर्तन होंगे पहला करियर में परिवर्तन साल के शुरुवात में हो जाएगा और दूसरा स्वास्थ को लेके इस साल जटके जहलने पड़ सकते हैं इसलिए स्वास्थ के मामले में करकराशी के लोग इस साल कोई लापरवाही नहीं करेंगे अब ये जानते हैं कि करकराशी के लोग साल दो हजार चौबिस को कैसे बेहतर बनाएंगे पहला काम करेंगे पूरे साल भर शनी देव के मंत्रों का जब करेंगे ओम शंग शनेशराय नमहा ओम शंग शनेशराय नमहा इस मंत्र को पूरे साल भर रोज शाम को 108 बार आप जब करेंगे हर शनिवार की शाम को पीपल के नीचे सर्सों के तेल का दीपक जलाएंगे ये काम अगर आप पूरे साल भर करें आपका स्वास्थ बेहतर होगा आपका संघर्ष कम होगा इस साल को और भी बेहतर बनाना चाहते हैं और भी लाब लेना चाहते हैं तो इस साल के लिए आपका शुब रंग होगा सफेद इस रंग का जितना जादा प्रियोग करेंगे उतना ही जादा आपके लिए बेहतर होगा सिंग राशी की बात करें साल 2024 के लिए ये साल आपके जीवन में एक नई शुरुवात दिखाई दे रहा है यानि इस साल में आपके जीवन में नई शुरुवात होगी और आप कुछ नया करेंगे अपने करियर में, अपने परिवार में, अपने प्रॉपल्टी में कुछ नया करेंगे और जादा तर चीजे आपके लिए बेहतर रहेंगी सबसे पहले स्वास्त को समझ लें ये साल आपकी सेहत के लिए मध्यम है अगर ध्यान देंगे तो उत्तम होगा अगर लापरवाही करेंगे तो खराब होगा आपको च्छाती, हड्डियों और रक्त चाप का ब्लड प्रेशर का ध्यान रखना चाहिए धन के मामले में ये साल आपके लिए संतोष जनक बना रहेगा आर्थिक पक्च फाइनिंशियल कंडीशन और कारोबार ये आपके स्थिर रहेंगे ऐसा हो सकता है कि नौकरी में इस साल सुधार हो और आप नौकरी में स्थान परिवर्तन करें जो लोग नौकरी के लिए परिक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं कॉम्प्टीशन दे रहे हैं अगर उनकी राशी सिंग राशी है तो इस साल नौकरी की परिक्षा में सफलता जरूर मिल सकती है तो सिंग वालों को सफलता मिलती दिखाई दे रही है लेकिन इस साल में अपने रिष्टों पर ध्यान बनाए रखिएगा इस साल आपके लिए विवाह और संतान प्राप्ती के सुन्दर योग बन रहे हैं तो मोटे तोर पे सिंग वाले ये बात समझें कि साल अच्छा है हाँ रिजल्ट थोड़े स्लो मिलेंगे आपको और इस साल आपका स्थान परिवर्तन हो आप किसी नई जगा पर सेटिल करने के बारे में सोचें इस तरह की संभावना आपके लिए बन सकती है अब अगर साल दो हजार चौबिस को अच्छा बनाना चाहते हैं तो सिंग राशी के लोग क्या उपाय करेंगे पूरे साल भर भगवान सूर्य की उपासना करना आपके लिए बहुत अच्छा होगा रोज सुबह सूर्य भगवान को जल चढ़ाईएगा सब्ता में एक दिन खास्तोर से शनीवार के दिन मिश्रित अनाज जिसमें गेहू हो आटा हो बाजरा हो रागी हो जई हो जवार हो ऐसा मिश्रित आटा या मिश्रित डाल इसका आप दान करिएगा पूरे साल और मोटेवस्तोरों का दान करिएगा इससे ये वर्ष आपके लिए बड़ा बढ़िया हो जाएगा और इस साल जिस रंग का आप ज़ादा से ज़ादा प्रियोक करके लाब उठाएंगे इस साल आपका शुब रंग होगा नारंगी बात करते हैं कन्याराशी की कन्याराशी वालों के लिए ये साल कुल मिलाकर लाभकारी रहेगा स्वास्थ के मामले में इस साल में आपके लिए सुधार होता दिखाई दे रहा है हाला कि ऐसा हो सकता है कि साल के अंत में आपकी कोई सरजरी हो संतान उत्पत्ती के मामले में या चोट चपेट के मामले में गॉल ब्लेडर स्टोन के मामले में कोई छोटी मोटी सरजरी आपकी हो सकती है इस साल आपके स्थान परिवर्तन के योग भी है आपका change of place होगा और lab की स्थितियां बनेंगी यानि स्थान परिवर्तन शुब रहेगा धन की स्थिती में सुधार होगा या तो कोई property खरीदेंगे या कोई property बनाएंगे रिनोवेट करवाएंगे इस तरह की संभावना बन सकती है बेहतर career के साथ आपके शाल की शुरुवात हो रही है आपका career साल के शुरुवात में ही बेहतर हो जाएगा नौकरी और व्यापार दोनों उत्तम रहेंगे यानि स्वास्थ्य, धन और career ये तीनों बहुत बढ़िया है पारिवारिक रिष्टों में खास्तोर से वैवाहिक जीवन में दिक्कत ना हो इसका ध्यान रखिएगा और अगर आविवाहित हैं तो अब ही आपके विवाह में विलंब दिखाई दे रहा है तो कुल मिलाजुला के कन्या राशी वालों के लिए साल बहुत अच्छा है थोड़ी बहुत जो दिक्कत है भी वो साल के अंत में है जिसका उनको ध्यान बनाए रखना चाहिए अब ये जानते हैं कि कन्या राशी के लोग साल दो हजार चौबिस में ऐसे कौन से उपाय करें जिससे साल दो हजार चौबिस उत्तम हो पूरे साल भर हनुमान जी की उपासना करियेगा जादा कुछ नहीं कर सकते एक बार सुबह और एक बार शाम को हनुमान चालिसा पढ़ लिजिएगा नियमित रूप से गुड का और मीठी चीजों का दान करियेगा खास तोर से हर मंगलवार को और इस साल आपके लिए जो सबसे शुब रंग होगा सबसे अनुकूल रंग होगा वो होगा बैंगनी जिसका प्रियोग करके आप अपने पूरे वर्ष को बेहतर बना सकेंगे अस्ट्रो तक आप पर आपको मिलेगा भविश्य से जड़े हर सवाल का जवाब डाउन्लोड कीजिए एस्ट्रो तक आप और चिटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलिजर से